नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UP NHM 17000 plus post ANM online परीक्षा देने का सही तरीका आप लोग को बताऊंगा। हड़बड़ाना एकदम नहीं है दोस्तों। इस तरह से परीक्षा में अच्छे नंबर पाएँ, महत्वपूर्ण बिंदुओं पर ध्यान दें और वीडियो को अंत तक देखें। जो मैं बता रहा हूं दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, खासकर जो है जितनी एएनएम बहनें हैं उन सभी के लिए। कल से दोस्तों परीक्षा शुरू हो रही है। तीन शिफ्ट में परीक्षा है, साढ़े आठ बजे से, साढ़े बारह बजे से और साढ़े चार बजे से। तीन शिफ्ट में परीक्षाएं रहेंगी और अलग-अलग शिफ्ट में सभी अभ्यर्थियों का जो है सेंटर के हिसाब से जो है परीक्षा है। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। शेयर करेंगे तो यह सही तरीका उन सभी अभ्यर्थियों को पता चल जाएगा जितनी एएनएम बहनें हैं कि किस हिसाब से ऑनलाइन परीक्षा दें। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोग को ये बताऊंगा, ऑनलाइन सेंटर ऑनलाइन परीक्षा है, आपको सेंटर पर लगभग डेढ़ घंटे पहले पहुंचना है। वहां पे सारी प्रक्रिया होती हैं, बायोमेट्रिक होगा और आपका जो है थंब का स्कैनिंग होगा और आई स्कैनिंग भी जहां तक है दोस्तों ये सब भी होगा। उसके बाद जो है होने के बाद फिर आपका जो है आईडी कार्ड, एडमिट कार्ड यह सब चेक किया जाएगा और आपको जो है मास्क ज़रूर लेकर आना है दोस्तों, क्योंकि आप लोग को पता ही होगा। और उसके साथ में ID proof, original admit card इतना आपको लेकर जाना है, इसके अलावा और कुछ नहीं लेकर जाना है। ऑनलाइन सेंटर पर जब आप वहां पहुंचेंगे, पहुंचने के बाद जो है सबसे पहले आपको जो है यूजर आईडी और पासवर्ड अपने कंप्यूटर में डालना रहेगा। अब यूजर आईडी पासवर्ड जो है दोस्तों आपको जो है आपके एडमिट कार्ड पर दिया रहेगा, वही आपको करना रहेगा और कुछ नहीं करना है। यूजर आईडी डालेंगे, पासवर्ड उसमें ऑलरेडी पड़ा रहता है। उसके बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद फिर जो है जब समय शुरू होगा तब आपका जो है मतलब काउंट डाउन जिसको बोलते हैं, जब शुरू होगा तब आपका परीक्षा जो है समझिए शुरू हो गया है वहाँ पर। उसके साथ में जो है उसमें केवल आपको जो है माउस का ही काम है, कीबोर्ड का काम एकदम नहीं है दोस्तों। माउस से आपको जो है अप डाउन और दाएं बाएं जो भी है करना रहेगा। उसमें सबसे पहले आप भाषा का चयन कर लीजिएगा, हिंदी इंग्लिश जिसमें करना रहेगा, हिंदी कर लेंगे तो और अच्छा रहेगा। सबसे अच्छा तरीका यही है दोस्तों, हिंदी में आपको जो अगर समझ में आता है तो हिंदी कर लीजिएगा। उसके बाद जो है आपको जो है प्रश्न आपका खुलता जाएगा और आपको उस पर टिक करना है, जो सही रहेगा उस पर जो है आपको मार्क करके सेव एंड नेक्स्ट, फिर अगला question save and next mark करके जाइएगा दोस्तों, सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिएगा। आपको ये बता रहा हूँ कि जो परीक्षा में प्रश्न पूछे गए हैं, जो जिसका उत्तर आपको पहले पता रहता है उसी प्रश्न को करिएगा। उसके बाद जो है और प्रश्न छोड़ते जाइए, जो नहीं आ रहा उसको छोड़ते जाइए, फिर लास्ट में उसको करिएगा दोस्तों।
मैं इसलिए आप लोग से कह रहा हूँ क्योंकि इसमें पेपर और पेन का जो है कोई इस्तेमाल है नहीं। रीजनिंग पाँच क्वेश्चन आपका आएगा, उसके लिए जो है पेपर पेन आपको वहीं पर मिलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा उपयोग नहीं है। और आपका अस्सी क्वेश्चन सब्जेक्ट से रहेगा। तो इस तरह से जो है आपको जो महत्वपूर्ण बिंदु बता रहा हूँ, इन सबको ध्यान में रखते हुए आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। और यहाँ तक ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगर ऑप्शन में जो ज़्यादा सही हो रहा है, आपके परीक्षा में जो ऑप्शन ज़्यादा सही हो रहे हैं, जो प्रश्न आपको नहीं आता है उसमें आप ऑप्शन और के अनुसार कौन सा ऑप्शन ज़्यादा सही हो रहा है, ए बी सी डी, उसके अनुसार आप जो है तुक्का लगा सकते हैं। जहाँ तक है दोस्तों पचास परसेंट सही ही हो जाता है। अब बात करते हैं, कभी-कभी क्या होता है कि प्रश्न इतना लंबा दिया रहता है, समझ में नहीं आता है, और उत्तर भी उसका जो है लंबा लंबा रहता है, कुछ उसमें छोटे रहते हैं। अगर तीन ऑप्शन बहुत लंबा लंबा है, चौथा छोटा है, तो समझिए कि उसका उत्तर वही होने वाला है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि तीन जो है ऑप्शन छोटे-छोटे रहते हैं, चौथा बड़ा रहता है। तो इस तरह जो ये ट्रिक आपको बता रहा हूँ, अगर आपको नहीं अच्छे से आ रहा है, अगर आप तुक्का मारना चाहते हैं तो इस तरीके से मारेंगे तो आपका जहाँ तक है सही हो सकता है। यह सब मैं इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों, बहुत सी एन बहनें जो है कहनी कि कैसे परीक्षा होगा, हम तो बहुत कंफ्यूज हैं। उन्हीं अभ्यर्थियों को समझाने के लिए यह जो है वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करिएगा, अच्छे अंक जरूर आपके आएंगे अगर आप इस तरह का नियम फॉलो करते हैं तो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर लीजिएगा और एक लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।